वैदिक मैथमेटिक्स जो आप बोल रहे हैं, ये कहाँ इजाद हुई, यानी कहाँ इन्वेंट हुई, और फाइनली आप इसके टच में कैसे आए?
अरविंद भाई, मेरे maths में टेंथ क्लास में थर्टी थ्री मार्क्स आए थे।
ओके।
मैं पॉइंट पे पास हुआ था।
बाप रे।
तो पॉइंट पे पास होने की वजह से मेरा मन जो पढ़ाई से थोड़ा सा हट गया था और मैं छोटे-छोटे काम करना शुरू कर दिया था।
हम्म। हम्म।
आरा मशीन पे जैसे लकड़ी उठाने का काम करना शुरू करना है, अखबार डालना शुरू करना है।
हम्म। हम्म।
तो जब मैंने ये काम करना शुरू किया तो कुछ लोगों ने मेरे पापा को अलग-अलग ताने मारे। तो ताने मार के मुझे बुरा लगा कि मेरे फादर की ऐसे इंसल्ट हो रही है, तो ये काम तो मुझे नहीं करना, तो ये काम नहीं करना।
हम्म।
बाकी नॉर्मल मैं स्टूडेंट था तो मेरा एजुकेशन में कुछ ज़्यादा मुझे मज़ा आता नहीं था। तो मैं अक्सर सोचता रहता था कि ऐसा मैं क्या करूं कि मेरी मेमोरी अच्छी हो जाए, मेरी calculation अच्छी हो जाए और मैं कुछ बड़ा अचीव कर पाऊँ। तो मेरे मन में एक थॉट आया कि क्यों ना मैं बड़े शहर चला जाऊं, बड़े शहर में बड़े स्कूल में एनरोल हो जाऊं, वहां पे अच्छे टीचर मिलेंगे और वो मुझे सारी चीज़ें सिखाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं एक छोटे से गांव का बच्चा बड़े शहर के बड़े स्कूल में चला तो गया, लेकिन वहां पे जो टीचर थे वो बड़ी छोटी सोच के निकले।
हम्म।
फाइनली पापा को गांव छोड़ना पड़ा। जब गांव छोड़ा उन्होंने, तो गांव छोड़ के अगले ही दिन उन्होंने सिक्योरिटी गार्ड की, मेरे पापा फौजी, और उन्होंने सिक्योरिटी गार्ड की जॉब ज्वाइन कर ली।
हम्म।
तो यही मेरे जीवन का टर्निंग पॉइंट था कि अब चाहे कुछ भी हो जाए, अब मैं पीछे मुड़ के नहीं देखूंगा।
हम्म।
जो मेरे वीक पॉइंट है अब मैं उनको स्ट्रॉन्ग बना के रहूंगा, और जिस एजुकेशन की वजह से मेरा गांव छूटा है वही एजुकेशन एक दिन दुनिया मुझे पढ़ेगी।
हम्म।
और मैं देखने लगा, मैं भाग्यशाली रहा कि मुझे शहर में गुड़गांव में शिफ्ट हुआ तो मुझे एक अच्छा कॉलेज मिला, वहाँ पे अच्छे टीचर्स मिल गए। और गुड़गांव का रेलवे स्टेशन है, वहाँ पे एक बुक शॉप है, तो वहाँ पे किताबें देखता रहता था। एक दिन एक किताब पढ़ी मैंने, डायनामिक मेमोरी मेथड्स। तो उस बुक में 15 वर्ड्स लिखे हुए थे, 15 रैंडम वर्ड्स, और एक लाइन नीचे लिखी हुई थी कि 15 रैंडम वर्ड्स 15 सेकंड में याद हो सकते हैं।
हम्म।
तो मैंने उस चैप्टर को एक बार पढ़ा और सच में 15 सेकंड में वो 15 रैंडम वर्ड्स मुझे याद हो गए।
हम्म। हम्म। क्रेजी।
मैंने वो किताब ले ली, एक एक पन्ना पढ़ मारा।
हम्म।
मैंने देखा कि ये किताब लिखी किसने है, वो जो ऑथर था, फिर उसके बारे में सर्च किया, पता चला कि वो तो फरीदाबाद का ही है।
हम्म। हम्म। ओह।
अगले ही दिन मैं फरीदाबाद पहुंच गया और फरीदाबाद में जितनी भी किताबें उसने लिखी थी वो सारी की सारी किताबें मैंने कलेक्ट कर ली।
अच्छा। हम्म।
धीरे धीरे सारी किताबें पढ़ी। पढ़ने के बाद मुझे लगा कि कुछ मिसिंग है, शायद वो असली बात छुपाई गई है।
हम्म।
अब मैं नेट पे सर्च करने लगा तो पता चला टोनी बुजान के बारे में, डोमिनिक ओब्रायन के बारे में, रोन व्हाइट के बारे में, हैरी लोरेन के बारे में।
हम्म। हम्म।
और जब उनकी बुक्स ली तो वो अल्टीमेट सिस्टम समझ में आया कि हाँ, ये मेमोरी की टेक्निक्स हैं। और जब और डेप्थ में गया तो पता चला कि ये जो टेक्निक है ये अपनी वैदिक काल की टेक्निक्स है, रिसर्च उन्होंने की है बट टेक्निक हमारी है।
हमारी।
और उसके बाद लगा कि अगर मेमोरी अच्छी हो सकती है तो क्या maths अच्छा नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म।
तो शकुंतला देवी जी के बारे में सुना तो पता चला कि वो ह्यूमन कंप्यूटर उनको बोला जाता, जबकि उनकी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो ज़्यादा नहीं है।
हम्म। हम्म।
रामानुजन जी के बारे में पढ़ा, उनकी भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ज़्यादा नहीं थी।
हम्म।
तो धीरे धीरे मैं टच में आ गया वैदिक मैथमेटिक्स के बारे में। फॉर्मूला वही काम आया, किताबें ली, ट्रेनर तो कोई था नहीं, टीचर तो कोई था नहीं, एक किताब पढ़ी, दो किताब पढ़ी, लेकिन वही लगता था मिसिंग है, मिसिंग है। अल्टीमेट एक किताब मिल गई, वैदिक मैथमेटिक्स बाय भारती कृष्ण तीर्थ महाराज।